हेलो दोस्तों, नमस्कार, हरे कृष्णा, स्वागत करता हूँ आपके और हमारे चैनल Flame Sports में। दोस्तों NBA के बारे में बात करेंगे। आज का पहला गेम है मेम्फिस वर्सेस डेनवर नगेट्स के बीच मैच होने वाला है भाई लोग। अभी मेम्फिस का आपको पता ही होगा भाई लोग, बहुत ही शॉर्ट हैंडेड टीम होने वाली है। जमाल मरे, सॉरी दोस्तों, जहाँ मरेंट नहीं खेलने वाला है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों लुक कनड आपको देखने को नहीं मिलेगा और उसका सेंटर काफ़ी सारे दोस्तों, स्टीवन एडम्स तो पूरा सीजन आउट होने वाला है, ठीक है दोस्तों। शांति अल्दामा भी नहीं है और यहाँ पर दोस्तों ब्लेंडर क्लार्क भी नहीं खेलने वाला, तो बहुत ही एक शॉर्ट हैंडेड टीम है भाई लोग। यहाँ पर डेनवर नगेट्स की बात करूँ, बहुत ही स्ट्रॉन्ग टीम होने वाली है और मेरे ख्याल से ये मुकाबला दोस्तों डेनवर नगेट्स जीतेगी। तो यहाँ पे दोस्तों जमाल मरे स्टार्ट कर रहा है, उसके साथ केंटावियस कार्डवेल पॉप है, उसके साथ दोस्तों माइकल पोर्टर जूनियर है, उसके साथ यहाँ पे एरन गॉर्डन और सेंटर में आपको निकोला योकिच देखने को मिल जाएगा। अभी मेम्फिस ग्रिजलीज की बात करूँ तो उसका एक मेन गार्ड है मार, मार्कस स्मार्ट, जो पहले बोस्टन सेल्टिक्स में खेलता था। उसके बाद डेस्मंड बेन जो लास्ट का गेम बहुत ही अच्छी तरीके से खेलकर आ रहा है। जेच विलियम्स है भाई लोग। यहाँ पर सेंटर में आपको देखने को मिलेगा एक्स टिलमैन सीनियर और पावर फॉरवर्ड सेंटर में आपको देखने को मिलेगा जेरन जैक्सन जूनियर। बाकी देखते हैं दोस्तों दोनों टीमों का लास्ट गेम का परफॉर्मेंस कैसा रहा था। अभी आप मेम्फिस ग्रिजलीज एक बार देख सकते हो दोस्तों। यहाँ पर डेस्मंड बेन की बात करूँ तो दोस्तों काफ़ी बहुत ही बढ़िया उसने काम किया था, आपके सामने है, आप देख सकते हो। Thirty one point five rebound, five assist, steal block भी किया था। जेरेन जैक्सन जूनियर फ्लॉप हुआ था, जेच विलियम्स का कुछ खास नहीं, उसका बेंच आके भी दोस्तों कुछ खास परफॉर्मेंस आपको देखने को आप ये देख सकते हो नहीं मिलेगा। उसके बाद दोस्तों टिलमैन सीनियर ने अच्छा किया था, मार्कस स्मार्ट ने अच्छा किया था, यानी कि तीन खिलाड़ी अच्छा खेल कर आ रहे हैं। अभी बात करूँ दोस्तों विनिंग की, खास करके NBA में। आज से हम दोस्तों स्मॉल लीग खेलना स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे सब कुछ इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। यहाँ पे लाइनअप हो गई और ख़ास बात क्या है कि हमारा काम है आपको विनिंग कराना, वो भी बिल्कुल फ्री में। हम NBA बहुत ही अच्छी तरीके से खेलते हैं, जिसको दोस्तों खास करके basketball में विनिंग करना है उसमें भी NBA में। नीचे लिंक दे रहा हूँ दोस्तों टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है, आपको ज़रूर से ज़रूर उसमें ज्वाइन कर लेना है। यहाँ पे आपको विनिंग चलती रहेगी। बाकी खास बात यह है कि हम दोस्तों ग्रैंड लीग भी खेलते हैं, स्मॉल लीग भी खेलते हैं, ठीक है। और क्रिकेट की बात करूँ तो आज क्रिकेट की विनिंग भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, ठीक है। तो नीचे लिंक दे रहा हूँ भाई लोग, यहाँ पे जिसको अच्छी तरीके से विन करना है वो भी बिल्कुल फ्री में ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। नगेट्स तो दोस्तों बहुत ही फेवरेट टीम होने वाली है, आपको भी पता है, ठीक है, चैंपियन टीम है भाई लोग। यहाँ पे दोस्तों केंटावियस कार्डवेल पॉप देख सकते हो, बीस पॉइंट दो रिबाउंड और तीन स्टील किए थे, उसने भी काफ़ी लाजवाब काम किया था। निकोला की ट्रिपल डबल, उसके बाद दोस्तों एरन गॉर्डन हो गया, जमाल मरे हो गया, माइकल पोर्टर जूनियर हो गया, सभी खिलाड़ियों ने दोस्तों बहुत ही तगड़ा काम किया था, आप देख सकते हो। बेंच से आके दोस्तों रेजी जैक्सन देख सकते हो, यहाँ पे क्रिश्चियन सॉरी दोस्तों क्रिश्चियन ब्राउन के साथ जैक नाजी है, पॉल वॉटसन है, ठीक है।
तो यहाँ पे पीजी सेक्शन से स्टार्ट करेंगे कि सत्रह क्रेडिट आपको जमाल मरे पे खर्च करना है या नहीं, क्योंकि सत्रह क्रेडिट बहुत ही ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि दोस्तों उसी सेम प्रोडक्टिविटी के साथ आपको मार्कस स्मार्ट देखने को मिल सकता है, ठीक है। और दोस्तों केंटावियस कार्डल पॉप ने भी दोस्तों टेन क्रेडिट के मुताबिक अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिया था, और हमने मैंने आपको पहले भी बोला था कि सडनली दोस्तों यहाँ पर क्या है कि हर एक मैच में कैसे भी उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं देगा, ठीक है, ये आपको सोच कर चलना है। उसके बाद यहाँ पे माइकल पोर्टर जूनियर और जेच विलियम के अलावा बाकी सारी पिक्स अवेलेबल है, लेकिन उसको पिक नहीं करना है, ठीक है, यही दो पिक्स अच्छी अवेलेबल है। उसका दोस्तों जेरन जैक्सन जूनियर कल के गेम के लिए सबसे बड़ी ट्रंप कार्ड पिक होने वाला है लोग, ये आपको नोट कर लेना है, बहुत ही खतरनाक पिक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एरन गॉर्डन है और ईडी रोडी, बाकी अवेलेबल नहीं है, ठीक है, अवेलेबल है लेकिन आपको पिक नहीं करना है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे निकोला योकिच है, टिलमैन सीनियर है, बाकी सारी पिक्स आप अवॉइड कर सकते हो। यहाँ पे एक ले सकते हो जैक नाजी को, ठीक है, ग्रैंड लीग के, स्मॉल लीग के लिए मैं सजेस्ट नहीं करूंगा। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ अच्छी पिक्स है वो मैं आपको पहले बताना चाहता हूँ। सबसे पहले डेसमंड बेन को लेंगे, निकोला योकिच को लेंगे जिसको हम स्टार प्लेयर और वाइस कैप्टन बनाएंगे। यहाँ पे टिलमैन सीनियर को लेंगे और दो खिलाड़ी छोटे क्रेडिट के आपको बताऊँगा जिसमें से कोई एक खिलाड़ी आपको लेना है। या तो लेना है दोस्तों आपको यहाँ पे डी रोडी को, या तो लेना है दोस्तों आपको यहाँ पे पीजी सेक्शन में देखने को मिलेगा डी रोस को। दोनों में से किसी एक छोटे खिलाड़ी आपको ले लेना, मेरे ख्याल से दोनों में से कोई एक अच्छा कर सकता है, ठीक है। मान के चले कि यहाँ पे मैंने डी रोज को लिया तो हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, माइकल पोर्टर जूनियर ले सकते हैं। दोस्तों मजबूरी में हमें एरन गोर्डन को ड्रॉप करना पड़ सकता है, उसकी जगह डी रोडी लिया मैंने यहाँ पे। ट्वेंटी थ्री क्रेडिट बचे दोस्तों, मार्कस स्मार्ट को लिया, नौ क्रेडिट दोस्तों मेरे पास बचा है, तो नौ क्रेडिट में तो भाई लोग उतनी अच्छी तो कोई मेरे को पिक लग नहीं रहा है, तो मजबूरी में दोस्तों यहाँ पे मार्कस स्मार्ट को निकलना पड़ेगा, या तो डी रोज दोनों में से किसी एक को निकलना पड़ सकता है, क्रिश्चियन ब्राउन को लेना पड़ सकता है। और नौ पॉइंट फाइव क्रेडिट में भी दोस्तों यहाँ पे कोई खास पिक है नहीं, तो दोस्तों क्या करना पड़ेगा, माइकल पोर्टर जूनियर को रहने देते हैं, यहाँ पे दोस्तों मार्कस स्मार्ट को ही निकाल देता है, ठीक है, डी रोज आ जाएगा, उसका सत्तर क्रेडिट में आ जाएगा जमाल मरे। तो इस तरीके से यहाँ पे ब्राउन को जगह आप रोडी तो ले लिया, उसके बाद यहाँ पे बेन भी ले लिया, तो यहाँ पे ब्राउन एक अच्छा ऑप्शन बनता है। तो इस तरीके से आपको प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा, जिसमें दोस्तों जमाल मरे को लिया है, जिसमें दोस्तों मैंने ब्राउन को ट्राई किया है, ठीक है। बाकी सेफ पिक की बात करूँ तो आपको निकोला योकिच, यहाँ पे टोड एक्स टिलमैन सीनियर हो गया, उसके बाद डेसमंड बेन हो गया। माइकल पोर्टर जूनियर क्यों लिया है मैंने, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जो है माइकल पोर्टर जूनियर अगर ना लेता मैं, साढ़े बारह क्रेडिट मेरे पास बच रहे थे, लेकिन उससे अच्छा कोई खिलाड़ी मेरे को दिख नहीं रहा था, इसलिए मैंने उसको लिया है। बाकी एक और चेंज कर सकते हो भाई लोग, यहाँ पे जमाल मरे आपको नहीं चाहिए तो जमाल मरे इसी तरीके आप निकल सकते हो, उसकी जगह आप यहाँ पे ब्राउन को भी निकाल सकते हो, शायद आप गोर्डन ले सको, ठीक है, गोर्डन आ जाएगा, आप देख सकते हो। उसके बाद दोस्तों शायद मेरे को रोडी को निकालना पड़ सकता है। उसके बाद यार मैं शायद केसीबी को ट्राई करूँ और यहाँ पे ब्राउन को ट्राई करूँ, तो इस तरीके से प्रीव्यू देखने को मिल जाएंगे, आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। जिसमें दोस्तों यहाँ पे माइकल पोर्टर जूनियर के साथ एरन गॉर्डन भी आ गया, केसीपी केसीपी भी आ गया, ठीक है, आप चेक कर सकते हो।
ये रहा दोस्तों पहला कॉम्बिनेशन, ये रहा भाई लोग दूसरा कॉम्बिनेशन, ठीक है। मेरे को वेट करने दो, स्टार्टिंग लाइनअप आने दो, उसके बाद मैं मेरी फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पे सेंड कर दूंगा स्मॉल लीग की, ठीक है। इससे अच्छी टीम विजन 11 पे बनेगी तो विजन 11 की भी दोस्तों आपको टीम सेंड कर दूंगा टेलीग्राम चैनल पे, जिसका आपको वेट करना है, ठीक है। सब कुछ आपको लाइन अप अपडेट होने के बाद मैं आपको इन्फॉर्मेशन सेंड कर दूंगा। बाकी इस मैच में ट्रम्प कार्ड पिक हो गया, सब कुछ मैंने आपको बात कर दी है, लेकिन जो खो मार्कस स्मार्ट पे थोड़ा बहुत आप नज़र डालिएगा। उसके बाद ये यहाँ पे तो कोई नहीं, यहाँ पे भी दोस्तों कोई नहीं, यहाँ पे दोस्तों रोडी और मैंने आपको जो है डेरिक रोज का बता दिया, जेरेन जैक्सन है अच्छी पिक। बस ये सारी पिक्स पे दोस्तों मार्कस स्मार्ट और जेरेन जैक्सन जूनियर पर थोड़ा बहुत आप फोकस करिएगा, मुझे काफ़ी अच्छी पिक लग रहे हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, बाय बाय, टेक केयर।